किरण यादव, वरिष्ठ अध्यापिका, सामाजिक विज्ञान, राजकीय प्रवेशिका संस्कृत विद्यालय, भीखावाला, जयपुर। कक्षा दस, सामाजिक विज्ञान, इतिहास की पाठ्यपुस्तक, भारत और समकालीन विश्व, भाग दो का अध्ययन करेंगे। पार्ट नंबर दो, भारत में राष्ट्रवाद। इसमें हमने पढ़ा है कि पहला विश्व युद्ध, फिर पहले, पहला विश्व युद्ध के दौरान पहला विश्व युद्ध का भारत पे क्या प्रभाव पड़ा, फिर सत्याग्रह आंदोलन के बारे में पढ़ा, फिर पढ़ा है रोलेट एक्ट। रोलेट एक्ट भारत में आया था 1919 में। फिर उसके बाद पढ़ा कि रोलेट एक्ट के विरोध में महात्मा गांधी जी ने रोलेट सत्याग्रह चलाया था और वो रोलेट सत्याग्रह भी असफल हो गया। असफल होने पर महात्मा गांधी ने जो रो, रोलेट सत्याग्रह चलाया था वो वापस ले लिया। इसके बाद महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन चलाया, असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन चलाने का क्या कारण था? असहयोग आंदोलन वर्ष 1920 में प्रारंभ किया गया था। असहयोग आंदोलन को चलाने की अनुमति कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में दी गई थी। असहयोग आंदोलन चलाने के कारण जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को जो पंजाब के अमृतसर के जलियांवाला बाग में जलियांवाला बाग कांड हुआ था और प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात महंगाई में वृद्धि होने के विरोध में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ही तुर्की के तुर्की के खलीफा को सत्ता से हटा देना, भारतीय मुसलमान तुर्की के खलीफा को अपना धार्मिक नेता मानते थे, इन सब के विरोध में असहयोग आंदोलन चलाया गया था। असहयोग का मतलब क्या है? असहयोग यानी बिना सहायता के। देख, गांधी जी ने ये कहा, उसकी एक पुस्तक थी, कौन सी? हिंद स्वराज। कौन सी पुस्तक है? हिंद स्वराज उसकी एक पुस्तक थी, लिखी गई थी 1909 में। इसमें महात्मा गांधी जी ने कहा था कि भारत में जो ब्रिटिश शासन स्थापित हुआ था ना, वो भारतीयों के सहयोग से स्थापित हुआ था और ये शासन चल रहा है ना, वो इसी सहयोग के कारण चल रहा है। किसके कारण? भारतीयों के सहयोग के कारण ही चल रहा है। अगर भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले लें तो साल भर के भीतर ब्रिटिश शासन ढह जाएगा और स्वराज की स्थापना हो जाएगी। कि गांधी जी ने कहा, गांधी जी की कौन सी पुस्तक प्रसिद्ध? हिंद स्वराज। उसमें कहा कि अगर ब्रिटिश शासन का सहयोग करना बंद कर दे भारतीय तो ब्रिटिश शासन साल भर में ढह जाएगा और स्वराज्य की स्थापना हो जाएगी। स्वराज्य का मतलब होता है स्वतंत्रता। गांधी जी ने इसी सोच के साथ असहयोग आंदोलन की शुरुआत की। इस आंदोलन के लिए सबसे पहले गांधी जी पूरे भारतीयों को एक साथ लाना चाहते थे। गांधी जी चाहते थे कि अलग-अलग बटे हुए तो आंदोलन नहीं कर सकते और नहीं स्वराज ऐसे प्राप्त कर सकते, सभी को क्या करना है, एकजुट करना है। तो गांधी जी पूरे भारतीयों को एक साथ लाना चाहते थे। इसके लिए हिंदू और मुस्लिम को एक करना बहुत ज़रूरी था। इसी उद्देश्य के लिए, किस उद्देश्य के लिए? भारतीयों को एक करने के उद्देश्य के लिए महात्मा गांधी मोहम्मद मोहम्मद अली और शौकत अली से मिले, जो उस समय मुस्लिम के मुस्लिम के जवान राजनीतिक नेता थे। महात्मा गांधी जी ने उनसे असहयोग आंदोलन के बारे में बातें की और उनको मुस्लिम का सहयोग मिल गया। असहयोग आंदोलन में मुस्लिमों का भी बहुत बड़ा योगदान था, इसीलिए इसे असहयोग खिलाफत आंदोलन कहा जाता है, क्योंकि उस समय खलीफा इस्लामी विश्व का मुख्य था। फिर जो असहयोग आंदोलन था ना, आंदोलन के भीतर अलग-अलग धाराएँ। हम सबसे पहले असहयोग आंदोलन पढ़ेंगे। आंदोलन के भीतर अलग-अलग धाराएँ। जनवरी 1921 में महात्मा गांधी, मोहम्मद अली और शौकत अली ने मिलकर असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत कर दी। कब? जनवरी 1921 में। और असहयोग आंदोलन चलाने की अनुमति मिली थी दिसंबर 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में। अनेक सामाजिक समूहों ने भाग लिया, लेकिन सभी की एक ही मांग थी, स्वराज। मतलब सभी लोगों ने, सभी सामाजिक समूहों ने भाग लिया और सभी की एक मांग थी, क्या? स्वराज। स्वराज का मुख्य लक्ष्य या मुख्य लक्ष्य क्या था? स्वतंत्रता थी। परंतु अलग-अलग क्षेत्रों में इसके अलग-अलग अर्थ समझें कि स्वराज्य के अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग अर्थ समझे, अलग-अलग जैसे शहरों में आंदोलन, जो असहयोग आंदोलन था, शहरों में इसका क्या प्रभाव रहा? हजारों विद्यार्थियों ने सरकारी स्कूलों को छोड़ दिया। बहुत से स्कूलों के शिक्षक और प्रधानाध्यापक ने इस्तीफा दे दिया। वकीलों ने मुकदमा लड़ना, वकीलों ने मुकदमे लड़ने बंद कर दी। इस मतलब विद्यार्थियों ने स्कूल छोड़ दिए, अध्यापकों ने इस्तीफा दे दिया, वकील मुकदमा लड़ने, लड़ना बंद कर दिए, विदेशी सामान खरीदना व प्रयोग करना बंद कर दिया गया, विदेशी सामान का बहिष्कार किया गया, विदेशी सामानों की होली जलाई गई और विदेशी कपड़ों को जलाया गया। इन सब के कारण आंदोलन बहुत ही सफल नज़र आ रहा था कि इन सब के कारण आंदोलन धीरे धीरे क्या हो रहा था, सफल नज़र आ रहा था। लेकिन कुछ समय बाद शहरों में आंदोलन धीमे पड़ने लगा कि क्या कारण था कि आंदोलन सफल होते हुए भी धीमा पड़ने लग गया। इसके कई कारण थे। इसके कारण थे कि विदेशी सामान का तो बहिष्कार हो गया और विदेशी सामान के बहिष्कार होने से खादी कपड़ा क्या हो गया, महँगा। कि विदेशी सामान का तो बहिष्कार कर ही दिया और भारतीय कपड़ा ही उपयोग में लेने लगे, तो धीरे धीरे खादी कपड़ा महँगा हो गया और महँगा होने पर लोग खरीद नहीं पा रहे थे, तो लोगों ने दोबारा से विदेशी सामान को खरीदना प्रारंभ कर दिया। वैकल्पिक संस्थानों की स्थापना की प्रक्रिया बहुत धीमी थी। फलस्वरूप विद्यार्थी और शिक्षक सरकारी स्कूलों में लौटने लग गए। वकील दोबारा सरकारी अदालतों में जाने लगे कि जो वकील, विद्यार्थी, इन्होंने स्कूल छोड़ी थी और वकील मुकदमा लड़ना बंद किए थे, इन लोगों ने दोबारा से इस विद्यार्थी स्कूल जाने लग गए और वकील दोबारा से अदालत में जाने लग गए। फिर ग्रामीण इलाकों में इसका अर्थ, भारत में ज़्यादातर लोग खेती करने का काम करते थे कि भारत में अधिकांश लोग क्या थे, कृषक, और कृषक है तो क्या करेंगे, खेती। ब्रिटिश शासक काल में किसानों और मजदूरों को बेगार नियम का पालन करना पड़ता था। जो ब्रिटिश शासन काल था, इसमें किसान और मजदूर थे, उनको बेगार नियम का पालन करना पड़ता था। अब हम ये समझें कि बेगार क्या है। बेगार व्यवस्था में जमींदार किसानों, मजदूरों से मजदूरों से बिना पैसे, बिना पैसा दिए काम करवाते, मतलब ऐसा काम, ऐसी मजदूरी कि बिना पैसे ही उन्होंने मजदूरी करनी पड़े, वो बेगार व्यवस्था है।
अवध में संन्यासी बाबा रामचंद्र किसानों का नेतृत्व कर रहे थे कि अवध में किसानों का नेतृत्व कौन कर रहा है? बाबा रामचंद्र। जून 1920 में जवाहरलाल नेहरू ने अवध के गाँवों का दौरा दौरा किया और गाँव वालों से बातचीत की और उनकी व्यवस्था समझने का प्रयास किया। फिर अक्टूबर तक जवाहरलाल नेहरू और बाबा रामचंद्र कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर एक सभा का गठन करते हैं, वो है अवध किसान सभा। अवध किसान सभा का गठन किसने किया? बाबा रामचंद्र और जवाहरलाल नेहरू ने, जिसमें उन्होंने मांग की, अवध किसान सभा में मांग की कि बेगार व्यवस्था को खत्म किया जाए, लगान कम किया जाए, दमनकारी जमींदारों का सामाजिक बहिष्कार किया जाए, कि हमारे लगाने कम हो, जो बेगार व्यवस्था है इसको खत्म की जाए और जो दमनकारी जमींदारों का बहिष्कार किया जाए। जब असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई तो अनेक आदिवासी किसानों ने महात्मा गांधी के संदेश और स्वराज के विचार का कुछ और ही मतलब निकाला। बहुत सारे स्थानों पर स्थानीय नेता किसानों को समझा रहे थे कि गांधी जी ने ऐलान कर दिया है कि अब कोई लगान नहीं भरेगा और ज़मीन गरीबों में बांट दी जाएगी, परंतु गांधी जी ने ऐसा कुछ नहीं कहा था। इससे पता चलता है कि गांधी जी के मुख्य बात किसानों तक पहुँच ही नहीं पा रही थी, यानी ग्रामीण इलाकों में इसका प्रभाव अलग था। हमने देखा कि इस आंदोलन में शहरों में स्वराज का मतलब क्या समझा और ग्रामीण इलाकों में इसका मतलब क्या समझा। फिर बागानों में स्वराज, कि बागानों में स्वराज का मतलब क्या समझा। अठारह सौ उनसठ में एक एक्ट पारित हुआ था, इंग्लैंड इमिग्रेशन एक्ट। इस एक्ट में ये कहा गया था कि बागानों में काम करने वाले मजदूरों को बिना इजाज़त बागान से बाहर जाने की छूट नहीं होती। कि इंग्लैंड इमिग्रेशन एक्ट था ना, इसमें ये कहा था कि जो बागान में जो मजदूर काम कर रहे हैं उन मजदूरों को बिना इजाज़त बागान से बाहर जाने की छूट नहीं दी जाएगी। तो बागान में जो मजदूर काम कर रहे थे उन मजदूरों ने सोचा कि ये कानून अब क्या हो गया, समाप्त हो गया। कौन सा कानून? England immigration act.
और ये ऐसा सोचकर ऐसा सोचकर ये लोग क्या क्या सोचा इन लोगों ने कि हम अब अपने बागानों से बाहर जा सकते हैं और अब वे घर जाना प्रारंभ कर दिया। इन लोगों ने सोचा कि एक्ट तो ख़त्म हो गया और अब हम बागानों से बाहर जा सकते हैं, अब हम घर जा सकते हैं। तो इन लोगों ने धीरे धीरे क्या किया, घर जाना शुरू कर दिया। बागानों में काम करने वाले ऐसा इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनको लगा कि अब गांधी राज स्थापित हो गया। परंतु वह अपनी मंजिल, अब ये लोग वहाँ से बागानों से घर की तरफ तो चल पड़े, लेकिन ये अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच पाए। रेलवे और स्टीमरों, स्टोनी स्टीमरों की हड़ताल के कारण वे रास्ते में फंसे रह गए और पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और उनकी बुरी तरह से पिटाई की गई। जैसे जैसे यह आंदोलन शिखर की ओर चला, उसी समय एक घटना घटित हुई। वो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर ज़िले में एक स्थान है चौरी चौरा नामक स्थान पर, वहाँ शांतिपूर्ण जुलूस पर पुलिस ने, पुलिस द्वारा अत्याचार करने करने पर भीड़ ने पुलिस की चौकी पर आग लगा दी। जो पुलिस की चौकी थी वहाँ पर इन लोगों ने क्या लगा दी, आग। अब गांधी जी को जब पता चला कि चोरा, चौरी चौरा नामक स्थान पर ऐसी घटना घटित हो गई, हिंसक टकराव के विषय में सुनकर महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन रोकने का आह्वान किया। लेकिन जो ये घटना घटित हुई थी चौरी चौरा नामक स्थान पे, ये हुई थी पाँच फरवरी 1920 को। गांधी जी ने इस आंदोलन को हिंसात्मक होते देख 12 फरवरी 1922 को ये आंदोलन वापस ले लिए। कब? 12 फरवरी 1922 को। और क्यों लिया वापस? इस आंदोलन को हिंसात्मक होते देख। महात्मा गांधी जी यह निर्णय लिया कि अब किसी प्रकार के आंदोलन करने से पहले लोगों को समझाना, पढ़ाना, फिर आंदोलन का लक्ष्य, तरीके और क्षेत्र आदि के विषय के बारे में बताएँगे, क्योंकि यह आंदोलन इसी कारण असफल हुआ था। अब हम आगे पढ़ेंगे सविनय अवज्ञा की ओर। और असहयोग आंदोलन की समाप्ति हुई थी 12 फरवरी 1922 को। शुरुआत हुई थी दिसंबर 1920 को, तो इसको अनुमति दी गई थी और जनवरी 1921 से यह प्रारंभ हो गया था। प्रारंभ होने का कारण रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और तुर्की का विभाजन और तुर्की में खलीफा पद समाप्त करना, इन सब के कारण असहयोग आंदोलन चला था।